असलाम लेकर व्यूज जीपीए स्टेक के प्लेटफॉर्म से एक दौ फिर आपके खित्मत में हाजर हैं जी व्यूज इस टाइम हम मजूद हैं सरिया के डीपू के उपर और आप देख सकते हैं कि ये स्टील की बार्स जो है इनको तोला जा रहा है और आज का रेट भी आपको बताते हैं कि क्या रेट चल रहा है सबसे पहले मैं आपको अड्रेस बताता जाओं संगी सरीया संगी ट्रेडर्स कोटली रोड एफ तरी यह आप लेग सकती है रेडियो सेचिन जी बिल्कुल आप अपोजिक है हमारे साथ की मुंशी साब में मजूद है आज आज आप बता सकते हैं कि क्या रेट है अजका रहा है एक सो थारा पे किलो जो है वह वो रिट चल रहा है और तो आपने नजर रखनी है कि सरिय को जंग ना लगा हूँ या आप देख सकते हैं कि यह चार सुतरता सरिया है और यह लेकर जा रहे हैं और इसकी ऊपर स्टील की ऊपर कोई किसी किसम का कोई जंग जो है वो नहीं लेगा जो है आपने मेंड चीज फालो करनी है कि जब भी आप स्टील ने स्टील के साथ अपने टैग देख लेना है यह टैग मैंशन होता है कि कौन सी कंपनी का सर तो वह चीज़ें पी अपने मद्दे नज़र रखनी है और अपनी कंस्ट्रक्शन के मताबिक आपने इसको चूज करना है इसी तरह से मैं आपको एक स्पेंड करता हूं कि यह हमारे पास छे सुतर का सरी है इसकी मुठाई आप देख सकते हैं कि यह जरा है और यह हमारे पास चार सुतर का है और ज्यादा तर जो इस्तमाल होता है वो चार सुतर ही इसके साथ-साथ यह एक और जो है यह तकरीमन दो सुतर का प्लेइन सरी है यह रिंग्स के लिए इस्तमाल होता है अक्षर जगों पे के जहां पर आपने कालम को यह बीम को रिंग करना हो यानिके जो बाखोन होगा जब भी अप शरीयर बाय करें तो मैं आप्को ए और यहीं इसलhone करऊगा कि आप जब भी सरीयण भाइब आक्निक के sexual लेना और पार जो भी आप कंपनीका सरीय लेंगे वो इसकी उपर लिखा होगा कि यह कौन सी विखुलाइब के गूंपनी का है। कोशिच करें, आप 60 ग्रेड में सरीय को बाइ करें। क्योंकि जितना अच्छे ग्रेड में सरीय को बाइ करें। अपने आपकी मजबूती जह है वहाद होती। और इसके साथ साथ अपने या हिशे का हयार रखना है कि जो आपने rings बनाने है कालम के वो minimum से minimum 3 सुतर के हो बहुत से लोग जो हैं वो 2 सुतर का सरीय इस्तमाल करते हैं इसलिए आपने 3 सुतर के लिए इस्तमाल करते हैं एक और चीज जो main चीज है कि जब भी आप सरीया buy करेंगे तो आपने देखना है कि इसके उपर ये जो texture है यानि कि ये जो grooves है ये नुमाया होने चाहिए तो ये grooves जो है ये आपका bond बनाएंगे concrete के साथ अगर तो आपका सरीया plain है जैसा कि ये वाला है ये सरीया plain होगा तो ये कभी भी उतनी क्रिप नहीं करेगा जैनि कि ये बांड नहीं बनाएगा आपने कभी भी plain सरीया नहीं लेना आपने अच्छे grooves वारा सरीया हमेशा यूज करना है जब भी construction करना है और मैं भी दुबारा से को explain करता हूँ कि जैसा कि ये कुछ point है यहां पर आपको ये stamp वगरा नजल आ रही होगी इस तरह का point होगा यहां पर ये तमाम की तमाम stamp जो है वो लगी होगी जैसे ये कोहसार है इसके साथ साथ तयवा है इतफाक है मुगल है ये तमाम जो है आप यूज कर सकते हैं अपनी construction के अंदर और इसके साथ साथ आपने इसकी जो पिमाईश करनी है वो आपने अंजीनियस की ड्राइंग के मताबिक करनी है यानि कि कभी भी आपने सरीया जो है अपनी मर्दी से नहीं खरीदना यानि कि जब भी आपने सरीया लेना है वो टन्स में लेके और आपने जो है अंजीनियर्स की ड्राइंग के मताबिक जो है इसको भाई करना है ये मैं वह तो दिखाता हूँ कि इसका वेट हो रहा है इस ताम यह देख सकते हैं 494.6 के जिए है निके 495 किलो जो है ये हो रहा है और ये अब ये गिंती हो रही है कि कित बीच किया जा सकता है लेकिन हर बार को जोह है अब देख सकते हैं कि तोला जा रहा है और इसका वदन करें अब कुछी अ". दुसरी चीज़ आप तो मैं एक्स्पेन कर लूँ के यह कुछ रिंग्स हैं जो बने बनाया रहे हैं यह भी अप देख सकते हैं कि यह प्रॉक्स्इमेटली तीन सुक्तर का रिंग है और इसके पड़ गूरूज अप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी गूरूज हैं यानि कि एक्स्ट्रा इसको बेंडिंग देनी है ये हमारे पास अर्थक्वेक वाले एरियास में पास भी helpful टेक्नीक थापत होती है कि जब अर्थक्वेक आता है तो ये एरिंग्स जो है ये खुलते हैं तो ये चीजें भी आपने मदे नजर रखनी है और इसके साथ साथ आपने जो है सरिया की जो कल्कुलेशन करनी है उसके कभी भी कंप्रोमाईज नहीं करना तो यही मैं रिक्मेंट करूँगा कि जब भी धगर और अपने सरियाब है करना है उसकी क्वालिटी भी कंप्रोमाइज नहीं करना प्लास इसकी कुईंटिटी भी कंप्रोमाईज नहीं करना है सजेशन में यह आपको दूँगा कि जब भी आप मल्टी स्टोरी बींड़िंग बना रहे हूं यानि कि कोई भी बील्डिंग जो तीन फ्लोर पे हो या दो फ्लोर वाडि बील्डिंग भी मैं रिक्मेंड तो यही करूंगा परसूनली कि आप जो है ने भी इसलामबाद का सर्या जो है अच्छा होता है यहां पर फैक्टरी की टेस्टिंग गएरा अच्छी होती है वह स्क्रेप से मिलकर नहीं बना होता देव बाइडे जो होता है इसका कहले न्यूक प्राइस आती है डेली बेसिस की उपर इसकी प्राइस अप एंड डाउन होती है क्योंकि यह बेसिकली स्टील मार्किट के मताबिक जो है यह चलता है तो अभी देखते हैं 494.6 था और एक बार जो यूपर रखेंगे अभी आपको बताता हूँ कि एक बार का कितना वज़ान है बिल्कु इस जैसे यह इन्होंने बताया कि तकरीबन यह 10 किलो है एक बार जो है वो हमारे पास 10 किलो किया अच्छा तर यह बताएं 60 और 40 ग्रेड की कास्ट सेम है यह जो है यह कितनी कीमत है आप इसकी जो है कॉस्ट एक ताइस है और अगर आप 40 करें तो इसके साथ साथ आप सीमट जो है वह वह भी स्टॉक से कर सकते हैं और इसके साथ जो है डिफरेंट टाइल बांड मॉस्टर्स के यह भी स्टॉक वे मिनीगा आपके पास आगी है अगर कोई परसन जो है इंको कॉन्टेक्ट करना चाहे तो वह कर सकता है तब यूज यह थी आज की वीडियो जो में अमीद तो लोगा यह वीडियो तो इन लोगों के लिए यूजफुल साबित होगी जो न्यूपर स्टॉक्शन का रहे हैं इंशाला जल्दी ऐसी वीडियो लेकर आपके लिए हाजर होगा अपना बहुत सा ख्यार रखिएगा बहुत शुक्रेगा झाल